जयशंकर प्रसाद की प्रसिद्ध कहानी है पुरस्कार। आज के वीडियो में कहानी के सारांश और देश काल के आधार पर, देश काल और वातावरण के आधार पर उसकी तात्विक विवेचना का प्रयास किया जाएगा। देश काल और वातावरण किसी कहानी का एक प्रमुख तत्व होता है। कहानीकार अपने कला कौशल से संबंधित वातावरण और उस युग को, उन परिस्थितियों को पाठकों के आँखों के समक्ष सजीव रूप से उपस्थित कर देता है। देशकाल और वातावरण मानव निर्मित भी होता है और प्राकृतिक भी होता है। प्राकृतिक वातावरण में नदियाँ, पहाड़, जलवायु, मौसम, मैदान, पशु पक्षी, पेड़ पौधे ये सब होते हैं। मानव निर्मित वातावरण में भौतिक और सांस्कृतिक। भौतिक वातावरण में जैसे शहर है, गाँव है, किले, मकान और अन्य वस्तुएँ। सांस्कृतिक वातावरण में संस्कृति, परंपराएँ, खान पान, रहन सहन और मान्यताएँ, लोक विश्वास आदि शामिल होते हैं। इन सब के साथ साथ मानसिक वातावरण की सृष्टि भी कहानीकार द्वारा की जाती है। मानसिक वातावरण किसी पात्र के अंतर्द्वंद्व, उसके मानसिक संघर्ष, उसके विचार और उसके मनोभावों को व्यक्त करता है। तो प्राकृतिक वातावरण, मानव निर्मित वातावरण, भौतिक वातावरण, सांस्कृतिक वातावरण और मानसिक वातावरण, इन तत्वों के आधार पर किसी कहानी की समीक्षा की जाती है। कहानी के जो छह प्रमुख तत्व होते हैं, कथावस्तु और शीर्षक, पात्र और चरित्र चित्रण, संवाद या कथोपकथन, इसके बाद में चौथा तत्व है देशकाल और वातावरण। पांचवा तत्व भाषा शैली से संबंधित है और छठा तत्व है मूल संवेदना और उद्देश्य। पुरस्कार कहानी की तात्विक विवेचना देशकाल और वातावरण के संबंध में की जाएगी। कहानी की शुरुआत में कथाकार ने प्राकृतिक वातावरण को प्रस्तुत किया है। उदाहरण के रूप में देखिए, आर्द्रा नक्षत्र, आकाश के काले काले बादलों की घुमड़, जिसमें देवदुंदुभी का गंभीर घोष प्राची के एक निरभ्र कोने से स्वर्ण पुरुष झांकने लगा था। देखने लगा, महाराज की सवारी शैलमाला के अंचल में समतल उर्वरा भूमि से सौंधी बाँस उठ रही थी।
नगर तोरण से जयघोष हुआ। भीड़ में गजराज का चामरधारी शुंड उन्नत दिखाई पड़ा। वह हर्ष और उल्लास बढ़ता हुआ आगे बढ़ने लगा। प्रभात की हेम किरणों से अनुरंजित नन्ही नन्ही बूंदों का एक झोंका स्वर्ण मल्लिका के समान बरस पड़ा। मंगल सूचना से जनता ने हर्ष ध्वनि की। तो यहाँ पर प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन लेखक ने, कहानीकार ने किया है। ये वर्णन कहानी के समय के प्राकृतिक वातावरण को बताता है, साथ ही साथ उस समय के भौतिक वातावरण के बारे में भी जयशंकर प्रसाद लिखते हैं। रथों, हाथियों और अश्वारोहियों की पंक्ति जम गई। दर्शकों की भीड़ भी कम न थी। गजराज बैठ गया। सीढ़ियों से महाराज उतरे। सौभाग्यवती और कुमारी सुंदरियों के दो दल आम्र पल्लवों से सुशोभित मंगल कलश और फूल, कुमकुम और खीलों से भरे थाल लिए मधुर गान करते हुए आगे बढ़े। यह है उस समय का सांस्कृतिक और भौतिक वातावरण। इस वर्णन से पता चलता है कि कहानी किसी राजतंत्र की है, किसी राजा का वर्णन किया जा रहा है। तो लगभग ये कहानी अंग्रेज़ों से आगमन के पहले की होगी। बाद में ये भी पता चलता है कि ये कहानी गुप्त और मौर्य युग के मध्य किसी काल को आधार बनाकर लिखी गई। जयशंकर प्रसाद ने अपने वर्णन में मुख्य तौर पर आलंकारिक भाषा का प्रयोग किया है, जिसमें संस्कृत के तत्सम शब्दों की बहुलता है। जब वो सूर्योदय का वर्णन करते हैं कि प्राची के एक निरभ्र कोने से स्वर्ण पुरुष झांकने लगा था, यहाँ स्वर्ण पुरुष सूर्य है। प्राची का एक निरभ्र कोना, यानी पूर्व दिशा के किसी एक कोने से सूर्य का उदय होने लगा था। ये भाषा प्रतीकात्मक भी है और आलंकारिक भी है। यहाँ भाषा पर जयशंकर प्रसाद का कवि रूप हावी होता हुआ दिखाई देता है। उनकी अधिकतर रचनाओं की भाषा आलंकारिकता से और काव्यात्मकता से युक्त है। कहानी का जो भौतिक वातावरण है, वो हमें ये बताता है कि राजा की सवारी आ रही थी और उसके स्वागत के लिए लोग बाग जो जनता है वो हर्ष से जयकारे लगा रही थी।
इसके बाद में लेखक ने फिर से वातावरण और देश काल का उल्लेख किया है कि महाराज के मुख पर मधुर मुस्कान थी, पुरोहित वर्ग ने स्वास्ति वाचन किया, स्वर्ण रंजित हल की मूठ पकड़कर महाराज ने जूते हुई सुंदर पुष्ट बेलों को चलने का संकेत किया, बाजे बजने लगे। किशोरी कुमारियों ने खीलों और फूलों की वर्षा की। कौशल का यह प्रसिद्ध उत्सव था। अब यहाँ पर यह वर्णन हमें बताता है कि कौशल के राज्य की ये सब घटनाएँ थी, यानी कथा वस्तु या कथानक कौशल राज्य पर और उसमें घटी हुई घटनाओं पर आधारित है। अब ये घटनाएँ कौन सी है? ये कौशल राज्य का एक महत्वपूर्ण उत्सव था। एक दिन के लिए महाराज को कृषक बनना पड़ता था। उस दिन इंद्र पूजन की धूमधाम होती थी, गोठ होती थी। यहाँ पर आर्य संस्कृति की ओर संकेत है। इंद्र आर्यों के एक प्रमुख देवता थे। तो वर्णन के साथ साथ लेखक उस समय के सांस्कृतिक वातावरण की सृष्टि करता है। नगर निवासी उस पहाड़ी भूमि में आनंद मनाते प्रतिवर्ष कृषि का यह महोत्सव उत्साह से संपन्न होता था। इससे पता चलता है कि वो राज्य कृषि प्रधान था। दूसरे राज्यों से भी युवक राजकुमार इस उत्सव में बड़े चाव से आकर अपना योग देते थे। मगध का एक राजकुमार अरुण अपने रथ पर बैठा बड़े कुतूहल से यह दृश्य देख रहा था। ये जो उत्सव है, जो घटनाएँ हैं, वो कौशल राज्य की है और उस उत्सव में भाग लेने के लिए मगध का राजकुमार जिसका नाम है अरुण, वह भी आया हुआ था। तो जब मगध और कौशल की बात होती है तो इतिहास का एक विद्यार्थी सहज रूप से ये अनुमान लगा सकता है कि यह काल महाजनपद युग रहा होगा या महाजनपद जिस समय सोलह महाजनपद थे उसके तुरंत बाद का युग रहा होगा। मौर्य युग भी हो सकता है और गुप्त युग भी हो सकता है। तो लेखक ने अपने रचना कौशल से उस वातावरण को पाठकों के सामने सजीव किया है। अब ये जो कृषि उत्सव है, इंद्र पूजन का उत्सव है, जिसमें राजा एक दिन के लिए कृषक बनते हैं, और अपने राज्य की किसी ज़मीन में हल चलाते हैं, खेती करते हैं, वो ज़मीन किसी की भी हो सकती है। यहाँ पर जिस ज़मीन का चयन किया गया, वो मधुलिका की ज़मीन थी। मधुलिका मगध कौशल के पूर्व सेनापति की पुत्री थी। तो ये चित्रण उस युग के ऐतिहासिक वातावरण को पाठकों के सामने उपस्थित करता है। इसके बाद में जब उत्सव समाप्त हो जाता है और महाराज मधुलिका को उसके खेत के बदले में कुछ स्वर्ण मुद्राएँ देने का प्रयत्न करते हैं, तब मधुलिका स्वर्ण मुद्राओं की थाली को अपने सर पर लगा लेती है और उनमें रखी हुई स्वर्ण मुद्राओं को महाराज पर न्योछावर कर चारों तरफ़ बिखेर देती है। यहाँ पर मधुलिका की चारित्रिक विशेषताओं का वर्णन लेखक ने किया है कि वह एक निस्वार्थ कुमारी थी, जिसके मन में स्वर्ण मुद्राओं के लिए लोभ और लालच का कोई भाव नहीं था। इसके बाद में अगर हम बात करें फिर से वातावरण की तो लेखक जयशंकर प्रसाद ने प्राकृतिक वातावरण को सबसे प्रमुखता दी है। कहानी की शुरुआत में जहाँ सूर्योदय का वर्णन है, वहीं कहानी के आगे बढ़ने पर रात्रि का वर्णन करते हुए वे लिखते हैं, महाराज चुप रहे, जयघोष के साथ सभा विसर्जित हुई, सब अपने अपने शिविरों में चले गए। किंतु मधुलिका को उत्सव में फिर किसी ने न देखा। वह अपने खेत की सीमा पर विशाल मधुक वृक्ष के चिकने हरे पत्तों की छाया में अनमनी चुपचाप बैठी रही। रात्रि का उत्सव अब विश्राम ले रहा था। राजकुमार अरुण उसमें सम्मिलित नहीं हुआ। अपने विश्राम भवन में जागरण कर रहा था। आँखों में नींद न थी। प्राची में जैसी गुलाबी खिल रही थी, वह रंग उसकी आँखों में था। सामने देखा तो मुंडेर पर एक कपोती एक पैर पर खड़ी पंख फैलाए अंगड़ाई ले रही थी। अरुण उठ खड़ा हुआ। द्वार पर सुसज्जित अश्व था। वह देखते ही देखते नगर तोरण पर जा पहुँचा। रक्षक गण ऊँग रहे थे। अश्व के पैरों के शब्द से चौंक उठे।
तो यहाँ रात्रि का वर्णन किया है कि किस तरह रात्रि प्राणी जगत को अपने आगोश में ले रही थी। हर एक प्राणी, हर एक सजीव रात्रि के प्रभाव से शिथिल हो रहा था। ऐसे समय में राजकुमार अरुण सचेत होकर किसी योजना को अंजाम देने के लिए बढ़ चला। अब जब अरुण वहाँ से निकलता है तो फिर से जयशंकर प्रसाद ने प्राकृतिक वातावरण का उल्लेख किया है, वर्णन किया है। अरुण ने देखा एक खिन्न माधवी लता वृक्ष की शाखा से गिर पड़ी है, सुमन मुकुलित भ्रमर निस्पंद थे। अरुण ने अपने अश्व को मौन रहने का संकेत किया उस सुषमा को देखने के लिए, परंतु कोकिल बोल उठा। जैसे उसने अरुण से प्रश्न किया, छी, कुमारी के सौंदर्य, सोए हुए सौंदर्य पर दृष्टिपात करने वाले दृष्ट तुम कौन हो? मधुलिका की आँखें खुल पड़ी। तो यहाँ पर अरुण मधुलिका के घर पहुँचता है। वो मधुलिका की साहस भावना से बेहद प्रभावित था। जिस तरह मधुलिका ने निडर होकर स्वर्ण मुद्राओं को राजा के सिर पर न्यौछावर कर दिया, तो अरुण के मन में जो योजना थी कौशल को अधिकार करने की, उस योजना के लिए अरुण को उपयुक्त साथी मिल गया। अरुण मधुलिका के पास जाता है, उसे अपना परिचय देता है और वो ये कहता है कि मैं कौशल नरेश से तुम्हारी भूमि दोबारा से तुम्हें दिलवा दूँगा। लेकिन मधुलिका भूमि लेना नहीं चाहती। वह जवाब देती है, नहीं, वह कौशल का राष्ट्रीय नियम है, मैं उसे बदलना नहीं चाहती, चाहे उससे मुझे कितना ही दुख हो। मधुलिका अपना खेत राजा को देना नहीं चाहती थी क्योंकि वह उसके पूर्वजों की निशानी थी, लेकिन राज्य की जो परंपराएँ थी उनका भी वो पालन करना चाहती थी। इसलिए उसने तय किया कि मैं अपना खेत बेचूँगी नहीं। अगर वो स्वर्ण मुद्राएँ लेती तो इसका ये अर्थ होता कि उसने अपना खेत राजा को बेच दिया। इसलिए उसने न तो स्वर्ण मुद्राएँ ली और न ही राज्य की परंपरा में बाधक बनी। उसने सहर्ष अपने खेत का परित्याग देश के लिए, देश की परंपराओं के लिए कर दिया।
कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है, प्रसाद का कवि रूप मुखरित होने लगता है। फिर से वो प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन करते हुए, उस समय के प्राकृतिक वातावरण का चित्रण करते हुए लिखते हैं, शीतकाल की रजनी, मेघों से भरा आकाश जिसमें बिजली की दौड़ धूप, मधुलिका का छाजन टपक रहा था। ओढ़ने की कमी थी, वह ठिठुर कर एक कोने में बैठी थी। मधुलिका अपने अभाव को आज बड़ा कर सोच रही थी।